तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि Redmi Note 11 Pro Plus 5G और Poco X4 Pro 5G device के लिए लेटेस्ट HyperOS का Update Rollout हो चुका है इंडियन यूजर्स के लिए। एंड बहुत सारे ऐसे यूजर्स हैं जो इस अपडेट को अभी मिस कर दिया है, बट आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर आपने लेटेस्ट HyperOS के अपडेट को मिस कर दिया है और आप चाहते हैं कि इस OS को अपने Redmi Note 11 Pro Plus 5G और Poco X4 Pro 5G device में इंस्टॉल करना, तो बने रहिए वीडियो के एंड तक। चैनल के सपोर्ट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को एक लाइक जरूर दीजिएगा। तो इंस्टॉलेशन से पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि इसमें क्या-क्या फीचर्स देखने को मिलता है। तो सबसे पहला फीचर्स लॉक स्क्रीन में देखने को मिलेगा, कुछ इस तरह से होल्ड करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे काफी सारे प्रीसेट देखने को मिलेगा एंड हर एक प्रीसेट के अंदर अपना एक अलग कस्टमाइजेशन है। जैसे कि एग्जांपल के लिए इसे ले लेते हैं। उसके बाद कस्टमाइजेशन पे क्लिक करना है, फिल्टर वगैरह ऐड कर सकते हैं कुछ इस तरह का। बट इसके बाद भी यहाँ पे अगर आप इस तरह से क्लिक करते हैं तो आप क्लॉक स्टाइल को भी चेंज कर सकते हैं। लाइक जैसे कि मुझे फॉन्ट वगैरह चेंज करना है तो मैं इसे सेलेक्ट कर देता हूँ। इसके कलर वगैरह चेंज करना है तो कलर पे आपको क्लिक करना है। इसमें से जो कलर आपको सही लगता है पिक कीजिए। एग्जाम्पल हम लोग इसे लेते हैं, डन करना है, अप्लाई पे क्लिक कर देना है एंड कुछ इस तरह का सेटअप होगा। इतना ही नहीं है, एओडी पे भी रन होगा, मींस लॉक स्क्रीन के साथ साथ यहाँ पे शो होगा एंड एओडी बहुत अच्छे तरीके से काम कर रहा है without any error. Next features HyperOS control center मिलता है, जिसका कंप्लीट लुक आईओएस स्टाइल में मिलेगा, मींस आईफोन के जैसे, लेकिन इसमें एनिमेशन थोड़ा सा हटके दिया गया है। यहाँ पे थोड़ा सा गौर कीजिएगा, जैसे कि यहाँ पे जो ब्राइटनेस का लोगो बना है, अगर मैं इस तरह से हाइड कर देता हूँ ब्राइटनेस को तो ब्राइटनेस का लोगो भी इस तरह से डाउन होते रहेगा एंड अगर ब्राइटनेस इस तरह से अप होगा तो लोगो भी इस तरह से रोटेट करेगा। सेम चीज यहाँ पे भी आपको मिलेगा, जैसे कि वॉल्यूम अप एंड डाउन होने को देखने को मिल रहा है। इसमें से जितने भी ऑप्शन है सभी में कुछ ना कुछ एनिमेशन दिया गया है। उसके बाद वाईफाई एंड जो म्यूजिक कंट्रोल है वो भी मिल जाता है और अगर आपके घर में स्मार्ट डिवाइसेस है तो आप यहाँ से ऐड करके कंट्रोल कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे सिस्टम लॉन्चर में भी बहुत अच्छे फीचर्स मिल जाता है। सबसे पहले तो वीडियो आपको ओल्ड वाला ही मिलेगा, बट इस तरह से स्वाइप डाउन करेंगे तो कंट्रोल सेंटर ओपन होगा। इस तरह से आपका नोटिफिकेशन पैनल सेंटर से स्वाइप डाउन करेंगे तो अब आपको इस तरह का सर्च बार देखने को मिलेगा। फर्स्ट टाइम में ओपन करके कुछ भी यहाँ से सर्च कर सकते हैं। अगर आपके डिवाइस में रहेगा तो डिवाइस में ही शो करेगा, अदरवाइज आप यहाँ पे क्लिक करके जो भी आपका सर्च बार रहेगा उसे बाय डिफॉल्ट चॉइस करके सर्च कर सकते हैं। बट HyperOS आइकन यहाँ पे देखने को नहीं मिलता है। यहाँ पे देख सकते हैं अगर आप सिस्टम एप्लीकेशन पे होल्ड करेंगे तो, तो ही ऑप्शन मिलेगा, एक इन्फॉर्मेशन, दूसरा है रिमूव का। तो ये एक फीचर्स यहाँ पे मिसिंग देखने को मिला है। साथ में जो डायल पैड है, गूगल का डायल पैड देखने को मिलता है, xiaomi का ऑफिशियल डायल पैड अभी तक देखने को नहीं मिला है। नेक्स्ट बात करते हैं कैमरा एप्लीकेशन। तो कैमरा एप्लीकेशन यहाँ पे देख सकते हैं एज it is same है, कोई भी खास चेंजेस देखने को नहीं मिला है। डॉट का जो निशान देखने को मिल रहा है, यहाँ पे आपको बताया जा रहा है कि आपका डिवाइस जो भी एप्लीकेशन अभी आप रन कर रहे हैं वो एप्लीकेशन कौन सा चीज एक्सेस कर रहा है एंड यहाँ पे क्लिक करके आप इसे डिसेबल भी कर सकते हैं। बट यहाँ पे कोई भी HyperOS का लेटेस्ट कैमरा एप्लीकेशन देखने को नहीं मिला है एंड यहाँ पे हर एक चीज परफेक्टली वर्क कर रहा है एंड कैमरा क्वालिटी भी अच्छे खासे मिल जाता है। जिस तरह का पहले कैमरा का परफॉर्मेंस था सेम वैसे ही मिलता है। तो कैमरा में ऐसा कुछ इशू नहीं है, बस आपको न्यू यूआई देखने को नहीं मिला है। जबकि चाइना वाला में यूआई डिजाइन मिल जाता है एंड फीचर्स थोड़ी सी ज्यादा रहता है। सिक्योरिटी एप्लीकेशन आपको लेटेस्ट यूआई वाला मिलेगा, इसमें थोड़ा बहुत चेंजेस किया गया है, जिस तरह का लेआउट मिलेगा। एंड अगर आप यहाँ पे बैटरी यूआई पे जाएंगे तो बैटरी यूआई पे करंट मोड में चार ऑप्शन मिलेगा, जैसे कि performance, balance, battery saver, ultra battery saver. अलग अलग मोड को यूज करके आप अपने डिवाइस के बैटरी बैकअप को इम्प्रूव कर सकते हैं। और रही बात कि इसमें बैटरी बैकअप कैसे देखने को मिलता है, मैंने यहाँ पे कुछ स्क्रीनशॉट लेके रखा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं सिक्स आवर फोर्टी थ्री मिनट मैंने यूज किया अपने डिवाइस को, जो कि सेवेंटी फाइव परसेंट तक का था एंड यूज करने के बाद थर्टी परसेंट बैटरी बचा हुआ था। तो इस हिसाब से आप बैटरी बैकअप ठीक ठाक बोल सकते हैं। ये यूज के ऊपर भी डिपेंड करता है कि बैटरी बैकअप कितना मिलेगा। नेक्स्ट बात करते हैं गैलरी एप्लीकेशन। तो गैलरी एप्लीकेशन आईफोन के जैसे लुक देगा। यूआई डिजाइन कुछ इस तरह का देखने को मिलता है। अगर आप इसके फोटो के अंदर भी क्लिक करेंगे तो यूआई डिजाइन कंप्लीटली आईफोन जैसे ही लुक देगा। बट HyperOS के अपडेट के बाद भी बहुत सारे HyperOS features यहाँ पे मिसिंग कर दिया है। जैसे कि इस तरह से अगर आप होल्ड करेंगे तो टेक्स्ट को कॉपी नहीं कर सकते या किसी भी ऑब्जेक्ट का बैकग्राउंड को इरेज नहीं कर सकते हैं। इतना ही नहीं, मोर के ऑप्शन में टेक्स्ट रिकॉग्नाइज या टेबल रिकॉग्नाइजेशन का भी ऑप्शन नहीं है। एडिट सेक्शन पे जाएंगे तो बेसिक सा एडिट सेटअप देखने को मिलेगा एंड एआई के अंदर स्काई मोड अभी भी इम्प्लीमेंट नहीं किया गया है इस डिवाइस में। तो HyperOS गैलरी एप्लीकेशन मिलने के बाद भी आपको इस तरह के फीचर्स मिसिंग देखने को मिलेगा गैलरी एप्लीकेशन में। नेक्स्ट बात करते हैं थीम एप्लीकेशन। तो थीम एप्लीकेशन भी काफी ज्यादा सिंपल है, ग्लोबल में भी सिंपल ही देखने को मिला था, बट जो चाइनीज वाला है उसमें काफी ज्यादा एडवांस फीचर्स ऐड किया गया था कि आप थर्ड पार्टी थीम को डायरेक्टली इंपोर्ट कर सकते थे, बट इसमें ऐसा कुछ नहीं है। एंड एक जो फीचर्स है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है जो कि आईफोन में बहुत ज्यादा पॉपुलर है, डायनामिक नोटिफिकेशन। जैसे ही मैंने साइलेंट किया तो डायनामिक नोटिफिकेशन शो हो गया। डिवाइस को चार्ज में लगाते हैं तो ये वाला जो नोटिफिकेशन है वो आपको देखने को मिलेगा। एंड इस तरह से आप अलग अलग ऑप्शन में अलग अलग डायनामिक नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा। तो डायनामिक नोटिफिकेशन भी HyperOS update के बाद मिल जाता है। सेटिंग्स के अंदर HyperOS के छोटे छोटे न्यू आइकन्स देखने को मिलेगा and about phone screen completely change हो चुका है। एंड्रॉइड थर्टीन के वजह से मैंने यहाँ पे स्टार्टिंग में ये पेज नहीं दिखाया था। जी हाँ, HyperOS का रो में आपको एंड्रॉइड थर्टीन के साथ ही मिला है, एंड्रॉइड फोर्टीन के साथ नहीं मिला है और ना ही आपको आने वाले टाइम में एंड्रॉइड फोर्टीन का अपडेट मिलेगा। लॉक स्क्रीन के अंदर एओडी ऑप्शन नहीं मिलता है, जबकि पहले से एओडी एंड लॉक स्क्रीन बोला जाता था। एओडी के लिए आपको वॉलपेपर के सेक्शन पे आना है, यहाँ से आप एओडी को कस्टमाइज कर सकते हैं। एंड वॉलपेपर के सेक्शन में lock style, AOD display, icon, fonts. Fonts के अंदर एक न्यू फॉन्ट मिलता है मी सैन, जो कि xiaomi का ऑफिशियल फॉन्ट है एंड ये मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है तो मैं इसे यूज़ करता हूँ। थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो अब आप यहाँ पे कोई भी ऐड अकाउंट का ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा। ऐड अकाउंट का ऑप्शन आपको एडिशनल सेटिंग्स के अंदर मिलता है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है एंड यहाँ से आप इजीली कोई भी अकाउंट को ऐड कर सकते हैं, जैसे कि Google, Facebook etcetera. And memory extension का भी सपोर्ट मिलता है, आपके डिवाइस के अकॉर्डिंग है four G B, six G B, eight G B तक देखने को मिल सकता है। एंड बात किया जाए फ्लोटिंग विंडो तो इसके अंदर साइड बार मिलता है एंड साइड बार के अंदर कंप्लीटली HyperOS का एनिमेशन देखने को मिलता है। जैसे कि हम लोग इसे ओपन कर लेते हैं, देख सकते हैं कुछ इस तरह का स्प्लिट हो जाता है दोनों दो साइड में, कंप्लीटली HyperOS का एनिमेशन देखने को मिलता है। और अगर आप साइड बार यूज करते हैं तो इसे भी इनेबल जरूर कर लीजिएगा। अगर आप साइड बार ज़्यादा यूज करेंगे तो जो भी एप्लीकेशन ज़्यादा यूज करते हैं वो टॉप सजेशन में ही देखने को मिलेगा। आपको बार बार इस तरह से स्क्रॉल नहीं करना पड़ेगा, जिससे आपका टाइम थोड़ा सेव हो जाएगा। तो फीचर्स तो लगभग ठीक ठाक मिल जाता है, बैटरी बैकअप भी ठीक ठाक है। और अब बात रही कि ये जो HyperOS update है इसके बाद डिवाइस में परफॉर्मेंस में कुछ चेंजेस आया है कि नहीं, तो देखिए परफॉर्मेंस में काफी ज्यादा इफेक्ट पड़ा है। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ कुछ स्क्रीनशॉट। ये MIUI 14 का है जिसमें 3 मिलियन से ऊपर है एंड HyperOS install करने के बाद 2.9 मिलियन तक ही टच कर रहा है। तो ये फर्स्ट बिल्ड है, हो सकता है जिसके लिए यहाँ पे इस तरह का परफॉर्मेंस देखने को मिला है, बट जैसे जैसे अपडेट आते जाएगा तो परफॉर्मेंस भी बेस्ट मिल सकता है। तो चलिए अब बात करते हैं कि अगर आपको ये अपडेट इंस्टॉल करना है और आपने अपडेट मिस कर दिया है तो ऑफिशियल तरीके से कैसे आप इसे इंस्टॉल करेंगे। तो देखिए xiaomi जब भी कोई फर्स्ट बिल्ड रोल आउट करता है वो बीटा यूजर्स के लिए, स्टेबल यूजर्स के लिए नहीं, बट आप इसे बहुत ईजी तरीके से इंस्टॉल कर सकते हैं। सबसे पहले तो आपको सेटिंग पे आके देख लेना है कि करंट में आपके डिवाइस में कौन सा ओएस रन कर रहा है, जैसे कि MIUI 14.0.7.0। इस रोम को हमें सबसे पहले डाउनलोड करना है इस वेबसाइट से। उसके बाद आपको मेरे टेलीग्राम ग्रुप के चैनल पे एक और लिंक मिलेगा जो कि रहेगा HyperOS का लेटेस्ट वर्जन। इसे आपको डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद दोनों को एक ही फोल्डर में रखना है। कॉपी कर लीजिएगा, ज़्यादा बेटर होगा, क्योंकि फर्स्ट अटेम्प्ट में अगर ये इंस्टॉल नहीं होगा दूसरा अटेम्प्ट भी ट्राई कर सकते हैं। उसके बाद सबसे पहले हमें रीनेम करना है, जैसे कि MIUI 14 वाला को हम लोग कर देते हैं M और HyperOS को कर देते हैं H, sorry H कर देते हैं। H करने के बाद सेटिंग पे आना है। सेटिंग पे आने के बाद सिस्टम अपडेटर एंड यहाँ पे आपको कंटिन्यू टैप करना है। Additional update features are on हो जाएगा। उसके बाद थ्री डॉट पे क्लिक कीजिए, चॉइस अपडेट पैकेज, और आपने जो फाइल डाउनलोड करके रीनेम किया है MIUI 14 वाला जो आपके डिवाइस में करंट में रन कर रहा है उसे इस तरह से सेलेक्ट करना है। हमारे केस में हमने M रखा था तो इसे सेलेक्ट कर लेते हैं एंड यहाँ पे वेरीफाई के लिए वेट नहीं कीजिएगा, तुरंत आपको वापस से फाइल मैनेजर पे आना है एंड M को आप कोई भी नाम दे दीजिए रीनेम करके, बट जो H है यानी कि HyperOS जिसे आपको इंस्टॉल करना है उसे आपको M ही रखना है, क्योंकि हम लोग वेरीफाई होने के लिए M file दिए थे तो हम लोग इसे M कर देते हैं H से, then go back. और यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरह का बोलेगा ये वाला जो वर्जन है MIUI 14.0.7.0 इस वर्जन को अपडेट करना है तो यहाँ पे अपडेट पे क्लिक कर लीजिए। अब बहुत लोगों को सवाल होगा कि भाई हम लोग तो HyperOS install कर रहे हैं बट यहाँ पे MIUI देखने को मिल रहा है, तो एक बाईपास मेथड है, तो जो भी आपको यहाँ पे अपडेट देखने को मिल रहा है उसे आपको अपडेट पे क्लिक कर देना है और ये ऑटोमेटिकली HyperOS को इंस्टॉल करेगा, आपको कुछ नहीं करना है। थोड़ा सा ये टाइम लेगा, देखिए अपडेट होना इस तरह से स्टार्ट हो जाएगा। एंड में आपको रिबूट देखने को मिलेगा, सिंपली क्लिक कीजिए, डिवाइस आपका रिबूट होगा। थोड़ा सा टाइम लेगा 15 से 20 मिनट, क्योंकि ये फर्स्ट टाइम HyperOS आपके डिवाइस में रन होने वाला है। तो देखिए यहाँ पे HyperOS का भी लोगो आ गया, यानी कि हमारे डिवाइस में सक्सेसफुली HyperOS install हो चुका है। तो इस तरह से आप एक छोटे से बाईपास मेथड को यूज करके HyperOS को Redmi Note 11 Pro Plus 5G और Poco X4 Pro 5G device में इंस्टॉल कर सकते हैं। तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि आपके डिवाइस में HyperOS का अपडेट मिला है या नहीं। अगर नहीं मिला है तो ये जो ट्रिक मैंने बताया है ये ट्रिक काम कर रहा है या नहीं, जिससे दूसरे यूजर्स को भी हेल्प हो जाएगा। एंड इंस्टॉल करने के बाद जो भी फीचर्स मैंने इस वीडियो में आपको दिखाया है, हर एक फीचर्स को तो आप इजीली यूज कर ही सकते हो। और आगे इसके ऊपर और भी बहुत सारे वीडियोस आएंगे, तो वो वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इंस्टॉलेशन में पर्सनली कोई हेल्प चाहिए तो टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए एंड इंस्टा में फॉलो जरूर कर लीजिएगा। Thank you.